Hi students, I am Atul Raj और मैं प्रेजेंट हूँ आप लोगों के लिए Bsc 2nd year वालों का थर्ड paper Chemistry का physical Chemistry लेकर के, जिसमें इंपॉर्टेंट वीडियोज है आपकी। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सीजा, सीसा रजत प्रवस्था नियम की व्याख्या कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है Bsc 2nd year वालों के लिए। केमिस्ट्री थर्ड paper है आपका physical Chemistry का, तो इंपॉर्टेंट वीडियो को मिस मत कीजिएगा, स्किप मत कीजिए, जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। और आज की जो वीडियोज़ है वो Bsc 2nd year वालों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाली है। आज का जो टॉपिक है हमारा सीसा रजत प्रवस्था नियम की व्याख्या करिए और इस नियम के दृष्टिकोण से जल तंत्र या सीसा तंत्र के आरेखों का वर्णन कीजिए, या फिर इसको in English state and the explain the phase and and apply its to the water system of the lead silver system. ठीक है, तो प्रवस्था नियम जो है आपका, देखिए प्रवस्था नियम क्या है, फेज रूल, यानी प्रवस्था नियम, इसको इंग्लिश में फेज रूल कहते हैं। तो विलाई गिब्स ने, यानी एक जो साइंटिस्ट थे विलाई गिब्स ने 1874 ईस्वी में विलाई गिब्स ने एक नियम प्रतिपादित किया था जिसकी सहायता से विषमांगी साम्य दाब, ताप व सांद्र प-, सांद्रण परिवर्तन के प्रभाव की भविष्यवाणी करना संभव है। इसके अनुसार एक विषमांगी तंत्र की साम्यावस्थाओं में स्वतंत्रता की कोटियां तथा प्रवस्थाओं की संख्या का योग घटकों की संख्या व धन दो के बराबर होता है। ठीक है, देखिए यहाँ से F plus P equal to C plus two, यानी जो घटकों का योग, योग होगा घटकों का वो प्लस दो के बराबर होगा, जो आप देखिए यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ से देखते हैं F इक्वल टू स्वतंत्रता की कोटियों की व्याख्या और C दिया हुआ है जो घटकों की संख्या है, तो P, P बराबर तंत्र में प्रावस्थाओं की संख्या हुई। ठीक है, तो यहाँ पे जो, अ, प्रावस्थाओं की जो संख्या है इसमें प्रवस्था क्या है, अभी प्रवस्था को देखते हैं कि देखिए प्रवस्था किसी विषमांगी तंत्र, प्रवस्था में देखेंगे किसी विषमांगी तंत्र के भौतिक रूप से निम्न यांत्रिक विधियों द्वारा पृथक हो जाने वाली विषमांगी अग्र प्रवस्थाएं कहलाती हैं। जैसे आप इसे एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं, जैसे गैसीय मिश्रण पूर्णतः मिश्रणीय होते हैं तथा समांगी मिश्रण बनाते हैं, अतः केवल एक प्रवस्था होती है, जैसे एन एच थ्री व एच सी एल का मिश्रण। ठीक है, अमोनिया और हाइड्रोजन क्लोराइड का जो मिश्रण होगा वो गैसीय मिश्रण होगा, पूर्णतः कैसा होगा, मिश्रणीय होगा। दूसरा है दो अमिश्रणीय द्रव, जैसे कोई से दो अमिश्रणीय जो नॉन मिक्सरेबल हों, बेंजीन तथा जल, यानी बेंजीन और जल की जो प्रवस्थाएं होंगी वो एक ठोस मिश्रण की उतनी ही प्रवस्थाएं होती हैं जितने ठोस विद्यमान होते हैं। तीसरा जलता हुआ जम ले लीजिए, जल ले लीजिए, जैसे जो आइस में चेंज हो रहा हो, जमते हुए जल की तीन अवस्थाएँ होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? एक तो होता है बर्फ़ यानी जो ठोस होती है, दूसरा होता है जल जो द्रव होती है, तीसरी होती है बाष्प जो कि कैसी होती है आपकी गैस होती है। ठीक है, अब देखिए घटक, घटक के बारे में भी जान लेते हैं। घटक क्या होते हैं? घटक स्वतंत्र रूप से परिवर्तनशील अवयवों की जो वह छोटी से छोटी से छोटी संख्या होती है जिसकी सहायता से तंत्र में विद्यमान प्रत्येक प्रवस्था के संगठन को सीधी रीति से एक समीकरण की सहायता के द्वारा इसे व्यक्त किया जा सके, घटक कहलाता है। ठीक है, तो उदाहरण के तौर पर समझ लीजिए जल तंत्र में तीन प्रावस्थाएं, ठीक है, जैसे मान लीजिए घटक हुआ यानी जल तंत्र को उसके समझेंगे कि जल तंत्र की तीन अवस्थाएँ कौन-कौन सी, बर्फ ठोस है, जल आपका द्रव है और गैस कैसी है, वाष्प है। यानी वाष्प के रूप में अगर जल को ले लिया जाए तो वो गैस होगी, और अगर बर्फ के रूप में ले लिया जाए तो ठोस होगी, और अगर ले लिया जाए गैस के रूप में तो वो वाष्प होगा। इसमें केवल एक घटक तंत्र है क्योंकि प्रत्येक प्रवस्था एक रासायनिक यौगिक यानी एच टू ओ की है। ठीक, इसमें केवल क्या होगी, इसमें केवल एक घटक तंत्र है। अब एक घटक तंत्र क्यों है? क्योंकि एक ही रासायनिक तंत्र यानी जैसे मान लीजिए एक रासायनिक यौगिक है आपका एच टू ओ है, एक केमिकल कंपाउंड्स है, केवल जल की बात हो रही है, तो इसका जो घटक होगा वो ओनली ऑन घटक तंत्र जो होगा वो आपका एक होगा। भौतिक रूप से तीन प्रावस्थाएं हों, यानी physical अगर स्टेट से अगर उसको देखा जाए तो तीन स्टेट्स अलग-अलग होती हैं, लिक्विड होगी, गैस होगी और आपका सॉलिड होगा। तो तप्त करने पर सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, अब इसे जब गर्म करेंगे तो देखिए यानी तप्त करने पर सी ए सी ओ थ्री के विलयन से, यानी ये ठोस है, ठीक है, अब इसके विलयन से क्या होगा, ठोस यानी सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड निकल जाएगा और सी ओ टू गैस अलग हो जाएगी, कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड, यानी जो कैल्शियम ऑक्साइड होगा वो ठोस होगा और आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड होगी वो कैसी होगी, गैस होगी। कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर दो, दो स्टेप्स निकल, दो स्टेट्स बन जाती हैं। जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है वो ठोस स्टेट्स में होता है और कार्बन डाइऑक्साइड होगी वो कैसी होगी, गैस में होगी। इस तंत्र में तीन प्रावस्थाएँ हैं। कौन कौन सी तीन प्रावस्थाएँ हैं? देखिए तीन प्रावस्थाएँ हैं, C A C O three, C A O तथा सी ओ टू होती हैं। दो अवयवों द्वारा तीन प्रावस्थाओं का संगठन ज्ञात किया जा सकता है, जैसे C O O, C O two. अब यहाँ से देखिए सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम ऑक्साइड जो दिया हुआ है आपको,